परिचय मान लें कि राहुल के पास पिज्जा है, उसे इस पिज्जा में से कुछ भाग अपनी बहनों रीमा और नीमा को भी दे रहा है, उसे पिज्जा का एक तिहाई रीमा को और इतना ही नीमा को देना है, तो राहुल के पास कितना बचेगा? आईए गड़ना करके सीखें कि राहुल के पास कितना पिज़ा बचेगा उद्देशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे समान और आसमान भिन्नों की पहचान करना दिये गए भिन्नों का योग वा व्यफकलन करना समान और आसमान भिन्न समान हर वाले भिन्न जैसे की 4 बटे 8, 6 बटे 8, 7 बटे 8, 1 बटे 8 समान भिन्न कहलाते हैं आसमान भर वाले भिन जैसे की एक बटे चार, तीन बटे पांच, साथ बटे आठ, नौ बटे ग्यारा आसमान भिन कहलाते हैं आईए अब हम पूर्व में पूछे गए प्रश्न को देखें हम कह सकते हैं कि उनमें से प्रतेक, राहुल, रीमा और नेमा को पिज्जा का एक तिहाई भाग मिला ध्यान दें कि यह भी एक समान भिन्नों का उधारण है भिन्नों की तुलना समान भिन्णों में बड़े अंश वाले भिन्ण छोटे अंश वाले भिन्ण से बड़े होते हैं। विधी एक, विभिन अंशों वाहरों वाले आसमान भिन्णों की तुल्ना करने की दो विधिया हैं। पहली विधी में माना A बटे B और B बटे C दो भिन्ण हैं, जहां B और D शूने नहीं हैं। दोनों की तुल्ना करने के लिए हम A D और B C का गुणन फल ग्याद करते हैं। यदि A गुणा D बड़ा है B गुणा C से, तो A बटे B बड़ा है C बटे D से। यदि A गुणे D चोटा है B गुणे C से, तो A बटे B चोटा है C बटे D से। यदि A गुणे D बराबर है, B गुणे C के, तो A बटे B बराबर है, C बटे D के. विधी दो, दूसरी विधी में हम भिन्न का हर बदल देते हैं, लेकिन इसका मान नहीं बदलता है. इस उधारण में, 4 बटे 5 और 3 बटे 4 के तुल्ले और 20 हर वाले भिन्न 16 बटे 20 और 15 बटे 20 हैं. समान भिन्नों को जोड़ना या घटाना छात्रों, दो या अधिक समान भिन्नों का योग, दो चरणों में ग्यात किया जाता है. पहला, हम अंशों को जोड़ते हैं, और दूसरा, हम हर को उभए निष्ठ लेते हैं, और अंतताह, भिन्न को दोनों परिणामों के अनुसार लिखते हैं. दो समान भिन्नों का अंतर ग्यात करने के लिए, हम बड़े अंश में से छोटे अंश को घटाते हैं, फिर हर को उभए निष्ठ लेते हैं, उसके बाद भिन्न को दोनों परिणामों के अनुसार लिखते हैं. आसमान भिन्नों को जोड़ना या घटाना हमने समान भिन्नों का जोड़ना वा घटाना सीखा. उन आसमान भिन्नों को जोड़ना भी कोई कठिन कारे नहीं है, जिन भिन्नों के हर समान ना हो. जब हमें इन भिन्नों को जोड़ना या घटाना हो तब सबसे पहले हम भिन्नों के हर समान करते हुए उनके तुल्ले भिन ग्याद करेंगे और उसके बाद उन्हें जोड़ेंगे या घटाएंगे उदारण के लिए तीन बटे साथ और एक बटे चार दो आसमान भिन्न हैं इनको जोड़ने के लिए सबसे पहले हम इन भिन्नों के हर समान करते हुए उनके तुल्ले भिन ग्याद करेंगे ये बारा बटे अठाएस और साथ बटे अठाएस हैं नोट करें कि अठाएस साथ और चार का लगुत्तम समापवर्थ है यानि एल्सियम है एक अन्य उधारन में हम आसमान भिन्न को घटाते हैं सबसे पहले हम भिन्नों 3 बटे 4 और 1 बटे 3 के समान हर वाले तुल्ले भिन ग्याद करते हैं चार और तीन का ला सापा यानी LCM 12 है। इसलिए तीन बटे, चार और एक बटे तीन का उत्तर पांच बटे 12 है। मिश्रित भिन्नों का जोड़ना एवं घटाना मिश्रित भिन्न को या तो एक पून भाग और उचित भिन्न अथवा पून रूप से एक विशम भिन्न के रूप में लिखा जा सकता है। मिश्रित भिन्न को जोड़ने या घटाने की एक विधी या है कि पून भागों के लिए अलग संक्रिया करें। और दूसरी विधी ये है कि मिश्रित भिन्नों को विशम भिन्नों के रूप में लिखें और फिर उन्हें जोड़ें या घटाएं। सारांच आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोराएं समान हरवाले भिन्न समान भिन्न कहलाते हैं विभिन्न हरवाले भिन्न आसमान भिन्न कहलाते हैं समान और आसमान भिन्नों की दो विधियों से तुलना की जा सकती है समान भिन्नों को जोडने के लिए सबसे पहले हम अंशों को जोडते हैं उसके बाद हर को उभे निष्ट लेते हैं और अंतता भिन्न को दोनों परिणामों के अनुसार लिखते हैं आसमान भिन्नों को जोडने के लिए हमें समान हर वाले तुल्ले भिन ग्यात करना पड़ता है मिश्रित भिन्न को जोडने या खटाने के लिए पून भाग और भिन्न वाले भाग के लिए अलग संक्रिया करें दूसरी विधी ये है कि मिश्रित भिन्नों को विशम भिन्नों के रूप में लिखें और फिर उन्हें जोड़ें या घटाएं